Hey guys, finally End Man and the Wasp Contamanya का Trailer out हो चुका है और इस Trailer में हमें Kang the Conqueror के Universe को भी दिखाया जा रहा है So, आज के एपसटर में हम Kang के Universe और उसके Army के बार में डिसकस करने वाले हैं इस से Related बहुत ही Awesome Detail निकल कर आई हैं हाँ कॉमिक से रिलेट करती हैं पर अभी तक इसको किसी ने डिसकस नहीं किया है एंड वन मोर थिंग ये मूवी इस यूनिवर्स पर बेज़ड होगी तो चलिए इस्टार्ट करते हैं सुर्टू की से एक चोटी सी गलती के विए से कॉंटम रेलम का पोडल खुल जाता है और सारे उसमें खिचे चले जाते हैं और उसके बाद ही हमें कैंग का यूनिवर्स देखने को मिलता है अब क्योंकि इतनी जाद रिटेल मार्वल की तब से रिवील नहीं की गई है इस वह से हम कॉमिक बुक का रेफरेंस लेने वाले हैं अब क्रोनो पॉलिस सीटी सर्कुलर सेफ की थी और कवर थी एक हुज ट्रांस्प्रेंट डूम से और यह कंटेंड करती थी सारे एक्सेस पॉइंट को एवरी एरा में जिसको कैंग ने कॉनकर किया था या प्रोसेस में था कॉनकर करने के अब क्रोनो पॉलिस से कैंग किसी भी टाइम के एरा में इसली आ जा सकता है इस वज़े से वो क्रोनो पॉलिस सीटी को चूज करता है खुद को रहने के लिए और इस सीटी का मोस्ट इंपोर्टेंट कंपोनेंट हर्ट ऑफ फरेवर था एक ट्रांस्क्रोनल इंजिन जिसने क्रोनो पॉलिस की टाइम स्ट्रीम की हर ब्रांच में एक साथ एक्जिस्ट रहने में कैबल बनाया था रोनो पॉलिस सिटी जो हर टाइम को टच और अफेक्ट कर सकती है जिसकी विज़े से कैंग चेंज कर सकता है पास्ट के इवेंट को किसी बे डाइवर्जेंट डॉक भी दिखने वाला है तो ये भी पॉसिबिल्टी हो सकती है कि वो भी कैंग की आर्मी का पार्ट हो तो यह ट्रेलर देखने एक बाद मैंने क्रोनो पॉलिस के बारे में पढ़ा तो मुझे लगा ये डिटेल आप से सेर करनी चाहिए वोफ सो कि आपको एपसोड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मुझे से कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपका कोई सजेशन हो इस वीडियो से डिलेटेड तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना मिलते हैं किसी नए और आसम कॉंटेंट के साथ तिल देन गुड़ बाई